इस सांकेतिक धरना प्रदर्शन में मेरे साथ मंच साझा करते हुए अजय शंकर गुप्त जी, संजय राय ब्यूरो चीफ आज अखबार, मंच पर बैठे मेरे साथी मुनीर अहमद जी, श्याम सिंह जी, हमारे समाजवादी दिल्ली प्रदेश के पदाधिकारी हेमंत यादव जी, भगवान साहेब वाल्मीकि जी, जिलाध्यक्ष ओम प्रकाश सिंह जी, दूसरे जिलाध्यक्ष यहाँ पर आए हुए हैं रोहिणी साइड से गिरिजेश गिरिजेश जी, पुष्पेंद्र यादव जी और बहुत सारे हमारे समाजवादी बहनें, समाजवादी भाई, युवजन, सभी का मैं हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। आज हम लोग बिंदरी बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल जी की एक सौ एकवीं जयंती मना रहे हैं। इनके जीवन के बारे में थोड़ा सा प्रकाश डालना चाहूँगा। इनके जीवन के बारे में प्रकाश डालना चाहूँगा। ये बनारस में उन्नीस सौ अठारह में पैदा हुए। इनके फादर जिम्मेदार थे, रास बिहारी रास बिहारी बाबू मंडल। इनके सबसे छोटे पुत्र बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल थे। इनके जन्म से पहले इनके फादर भी अंग्रेजों के साथ पिछड़ों की, वंचितों की अनेक लड़ाइयां लड़ी। यहां तक कि वाइसराय उस वक्त एक तरीका था, उस जमाने में एक अंग्रेज लोग ऑफिसर आते थे तो उनका सम्मान सलूट दे के करते थे, तो वो सलूट नहीं, अपना प्रतिनिधिमंडल लाते और उनसे हाथ मिलाते। ऐसे थे इनके फादर। उन्हीं के पदचिन्हों में चलते हुए बीपी मंडल जी आगे बढ़े। सबसे पहले उन्नीस सौ बावन में मधेपुरा से विधायक बने, उन्नीस सौ बहत्तर में भी बने। उससे पहले उन्नीस सौ पैंसठ की बात करता हूं। उन्नीस सौ पैंसठ में एक पामा गांव था बिहार में, मधेपुरा में।
सवर्णों और पुलिस ने दोनों ने मिलकर दलितों का अपमान किया था, दलितों के साथ अभद्र व्यवहार किया था। ये इनसे सहन नहीं हुआ। जब सहन नहीं हुआ तो उन्होंने कांग्रेस छोड़ दी और सोशलिस्ट पार्टी ज्वाइन कर ली। डॉक्टर लोहिया और अन्य इनके साथ समाजवादी नेता प्रखर थे, घूम घूम कर युवाओं को जागृत करते थे, तो इनका साथ दिया। उन्नीस सौ अड़सठ में सांसद बने आप, और उन्नीस सौ उसके बाद मैंने बता रहा हूं आपको, उन्नीस सौ सांसद ही नहीं बने, ये मुख्यमंत्री भी बने। मुख्यमंत्री बनने से पहले हेल्थ मिनिस्टर थे बिहार गवर्नमेंट में, मेजोरिटी थी बिहार में। मुख्यमंत्री बनाने का जब बारी आई तो आयंगर साहब, कांग्रेस का जमाना था, आयंगर साहब राज्यपाल थे, वो रांची में जाके बैठ गए, बनाना नहीं चाहते थे। क्यों, आपको छह महीना हो गए, आप नहीं बन सकते। तो सतीश बाबू को एक दिन के लिए मुख्यमंत्री बनाया गया, अनडिवाइडेड बिहार। एक दिन के बाद उन्होंने रिजाइन किया, क्योंकि संख्या बल था, ये मुख्यमंत्री बने। लेकिन ज्यादा दिन रह नहीं पाए, ज्यादा दिन रह नहीं पाए। कहानी कहां से, बरौनी में जो प्लांट था उसका गैस रिसाव हो गया, गंगा जी में पानी जाने लगा। तो विनोद झा ही थे, विधायक थे, उन्होंने कहा कि जब शूद्र मुख्यमंत्री बन जाएगा तो गंगा में गंगा गंदी होगी, तो ऐसा ही होगा। ये जमाना था उसमें। एक O B C other backward caste में से एक नेता बना, मुख्यमंत्री बना, तो ये लोग चाहते नहीं थे। कौन नहीं चाहते थे, मैंने आपको थोड़ा सा बात बता दी। उसके कुछ ही दिनों बाद उन्नीस सौ सतहत्तर में जनता पार्टी की सरकार बनी, मोरारजी भाई देसाई प्रधानमंत्री बने, तो आप सांसद बन के आए। उसी जमाने की बात है कि बिहार संसदीय दल के नेता थे। तो उन्नीस सौ सतहत्तर में कपूर कर्पूरी ठाकुर, सत्यनारायण सिंह एटसेट्रा उसी जमाने में थे। सत्यनारायण सिंह का विरोध था, इनके विरोध के बावजूद के अध्यक्ष थे संसदीय दल के, तो लालू जी को भी टिकट मिला था, लालू यादव भी सांसद बने। इससे थोड़ा सा पीछे अगर सड़सठ को ले सड़सठ में ले चलता हूं तो सड़सठ में कई नेता, बड़े बड़े नेता हमारे, जैसे कि मुलायम सिंह यादव जी विधायक के चुनाव उन्नीस सौ सड़सठ में करहल से, डॉक्टर लोहिया फर्रुखाबाद से, बी पी मंडल साहब बिहार मधेपुरा। तो ये उस वक्त समाजवादी सोच के अनेक लोग उस जमाने में आए। डॉक्टर लोहिया कहा करते थे, डॉक्टर लोहिया ने अनेक बार कहा कि जब सवर्ण उर्वरक का काम करेंगे, खाद का काम करेंगे, वंचितों को, पिछड़ों को अधिकार मिल पाएगा। तो डॉक्टर लोहिया स्वयं सवर्ण थे, जयप्रकाश नारायण जी स्वयं सवर्ण थे, मधु लिमये, मधु दंडवते ऐसा था। उस समय अनेक नेता ऐसे थे जो समाजवादी सोच के सवर्ण थे, लेकिन वो खाद का काम करते थे, उर्वरक का काम उन्होंने उस जमाने में किया। पिछड़ों की बात की, दलितों की बात की, वंचितों की बात की। दलितों को हमारे संविधान में सत्रह परसेंट और एस सी एस टी को साढ़े सात परसेंट, साढ़े बाईस परसेंट रिजर्वेशन संविधान में मिल चुका था। लेकिन प्रावधान ओ बी सी को संविधान में प्रावधान तो हो गया था, लेकिन उन्नीस सौ सतहत्तर से पहले एक पहले काका कालेलकर पिछड़ा आयोग बना था, लेकिन कांग्रेस ने उस पर कोई विचार नहीं किया कि पिछड़ों को भी हक मिलना चाहिए। जनता पार्टी बनी उन्नीस सौ उन्यासी जनवरी में, मंडल जी को, बी पी मंडल जी को दूसरा पिछड़े आयोग बना, उसका अध्यक्ष बनाया गया। कमेटी बनी जो बखूबी उन्होंने काम किया। दिसंबर उन्नीस सौ अस्सी में अपनी रिपोर्ट सबमिट की। उसमें जितनी भी बैकवर्ड जातियां थीं, जो वंचित थे, उपेक्षित थे, उनका उनके लिए उन्होंने कहा इनकी आबादी चौसठ परसेंट है, बावन परसेंट है, तो इनको आरक्षण मिलना चाहिए। ये वंचित रहे, इनको अधिकार नहीं मिला, इनको शिक्षा में, नौकरियों में, साधनों में, हर तरह के सदियों से पहले सताए गए और अब भी प्रजातंत्र में चालीस साल के आसपास हो गए, तो इनको अधिकार मिलना चाहिए।
तो ये जनता पार्टी सरकार में, उसके बाद समय बदला, ये रिपोर्ट जब जनता दल की सरकार बनी तो उन्नीस सौ नब्बे में बी पी सिंह जी प्रधानमंत्री बने। बड़ा ध्यान से सुनिएगा आप। उस वक्त माननीय मुलायम सिंह यादव जी, लालू जी भी, नीतीश जी, कर्पूरी जी, बहुत सारे ऐसे समाजवादी सोच के नेता, हमारे रामसेवक यादव जी बाराबंकी से थे, वो भी उस वक्त थे, अनंतराम जायसवाल एटसेट्रा, ये सब समाजवादी सोच के लोग थे। तो ये हुआ कि पिछड़ों को मंडल कमीशन जी ने जो रिपोर्ट सबमिट की है, इस पर आरक्षण होना चाहिए। दबाव था, दबाव की वजह से चालीस से ज्यादा मांगे थी, सिर्फ दो मांगे पर विचार हुआ, दो मांगे पूरी हो पाई। पिछड़ों को सत्ताईस परसेंट नौकरियों में आरक्षण मिला और केंद्र की जो संस्थाएं, शिक्षण संस्थाएं थी, उसमें उसमें भी विद्यार्थियों को एडमिशन्स में आरक्षण मिला, सिर्फ दो बिंदुओं पर। इसके बाद सरकारें बदलती रही, यहां सब हो, आप देखें नौकरियों में आरक्षण मिलने से पिछड़े ऊपर आने लगे, पिछड़ों को भी नौकरियां मिली तो सम, मतलब आगे बढ़ने लगे। पिछले भी साधनों में साधनों में थोड़ा बहुत मिला इनको, जब बढ़ेंगे आप नौकरियां मिलेंगी तो कुछ न कुछ तो होगा। तो ये जो पीरियड रहा उन्नीस सौ अस्सी के बाद, ये साइलेंट रेवोल्यूशन कहा जाएगा, मूक रेवोल्यूशन कहा गया, माना गया। इसका श्रेय माननीय बी पी मंडल जी को जाता है, बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल जी को जाता है। आधुनिक भारत में सामाजिक न्याय के प्रणेता कहलाएंगे और हम सबको उनको याद करना चाहिए। ये हम उनका जन्मदिन मना रहे हैं, इस पर हमारी मांगे। सरकार तो आप देख ही रहे हैं, सरकार की सोच कहां है, कैसे काम हो रहा है। सरकारी संस्थाएं प्राइवेट लोगों के हाथों में बेची जा रही हैं, छटनी की जा रही है। जो वायदे किए थे दो करोड़ रोजगार हर साल में दे दिए, वो तो जुमला होके रह गया, रोजगार दे नहीं रहे, उधर से छटनी कर रहे हो, प्राइवेटाइजेशन कर रहे हो। तो हमारी मांग है कि प्राइवेट, जहां भी प्राइवेट नौकरियों में पिछड़ों को, वंचितों को आरक्षण मिले।
मेरी बात से समर्थन है कि नहीं? समर्थन है तो हाथ उठाइए, आप मेरा साथ दीजिए, समाजवादी पार्टी का साथ दीजिए। फिर मैं कहना चाहता हूं, संविधान कहा जा रहा था, संविधान कहता है कि पचास परसेंट, साढ़े उनचास परसेंट पहले दे दिया था कि पचास परसेंट से ज्यादा आरक्षण हो ही नहीं सकता। फिर आर्थिक आधार पर आरक्षण दे दिया गया तो, तो पचास से ज्यादा हो गया। तो हमारी मांग है कि हमको बावन परसेंट हमारी आबादी है, पिछड़ों की जितनी, वंचितों की जो आबादी है उसके आबादी के आधार पर आप आरक्षण दीजिए। अब क्या है, अब तो वो सीमा टूट गई ना, पार हो गई, पचास से ज्यादा साठ परसेंट हो गया। आपको जो अगलों को जितना देना दे दीजिएगा, लेकिन हम अपनी बात कर रहे हैं, पिछड़ों को, वंचितों को पूरा मंडल कमीशन की रिपोर्ट अक्षरशः आप लागू कीजिए। वंचित पहले सदियों से रहे, वंचित साधनों में कुचला जाता रहा। मैंने उदाहरण दिया था पामा का, इन्होंने कांग्रेस छोड़ी थी, समाजवादी सोशलिस्ट पार्टी ज्वाइन की थी। ये विचार, ये काम आगे मुलायम सिंह यादव जी ने आगे बढ़ाया, अखिलेश यादव जी देख रहे हैं, प्रोफेसर रामगोपाल यादव जी हमारे chief general secretary and spokesman है पार्टी के, वो देख रहे हैं। पूरे उत्तर प्रदेश में, पूरे उत्तर प्रदेश में हर जिला हेडक्वार्टर पर, हर जिला हेडक्वार्टर पर ये बीपी मंडल जी की जन्मतिथि, जन्मशती मना रहे हैं। आगे भी ऐसा होगा, क्योंकि हम इससे पहले बता चुके हैं, ये मूक मूक क्रांति के ये प्रणेता है बीपी मंडल साहब। बीपी मंडल ने जो किया वो हमेशा हमेशा याद किया जाएगा। कोई अधिकार देना नहीं चाहता, कोई अधिकार देना नहीं चाहता, जिसको मिल मिल गया है वो अपने पास रखना चाहता है। वंचितों के पास कुछ है नहीं। शिक्षा स्वास्थ्य की दो तरह की शिक्षाएं हैं। बड़े लोग, पैसे वाले लोग, सेठ लोग अपने साधनों के बलबूते अपने बच्चों को पढ़ा लेते हैं, नौकरियां मिल जाती हैं, लीडरशिप में राजनेता भी बन जाते हैं। पिछड़ों को अभी जयशंकर गुप्त जी बता रहे थे, अरे भाई आपकी सरकार बनी है, कितने पिछड़े उसमें है, कितने पिछड़ों को मंत्री बनाया है, आबादी देखिए बावन परसेंट ज्यादा है, लेकिन कोई दूर दराज भी देखने को नहीं मिल रहा है कोई पिछड़े में हो। तुझे कैसा देश किधर ले जा रहे हैं आप?
किधर जा रहा है? और कहते हैं हम ये जातिवाद, जातिवाद कैसा है, जात ये कैसा है, आपने जात तोड़ो आंदोलन। लोहिया जी कहते थे पिछड़े पावे सौ में साठ, सोशलिस्ट उन्होंने बांधी गांठ। तो सौ में साठ साठ परसेंट हम महिलाएं भी थी, महिलाएं भी थी इसमें। तो इसमें बावन परसेंट जो हम डिमांड कर रहे हैं, तो वंचितों का, पिछड़ों का अपने हक की बात कर रहे हैं। सुनिए, अभी ये जो पीछे एक योजना चल रही है, योजना अभी आ, सरकार ने, सरकार की योजना है कि उसमें तो उसमें पिछड़ों का कुछ हिसाब किताब नहीं है। हम कह रहे हैं पिछड़ों में आरक्षण दो, उसमें पिछड़ों को आरक्षण मिलना चाहिए। न्यायिक क्षेत्र में छोटी अदालत से लेकर ऊपर की अदालत में कितने पिछड़े वहां जजेस हैं। जब कोई है ही नहीं तो आपके साथ आपके सुनने वाला नहीं है, आपको कैसे अधिकार मिलेगा, कैसे न्याय मिलेगा? पक्षपात होगा, न्याय चरित्र इन लोगों में नहीं है, होता है। जब न्यायिक चरित्र नहीं होगा तो आपको न्याय कैसे मिलेगा? कहीं भी देख लीजिएगा, जो मेरी मांगे हैं जायज मांगे हैं, इसमें कुछ गलत हो तो आप मेरा कान पकड़ सकते हैं। तो आज सच्ची, आज जन्मदिन सद्दे बीपी मंडल जी का यही है कि आज हम लोग जो उनकी जन्म शताब्दी मना रहे हैं, ऐसे मौके पर जो हमारी आरक्षण की मांग है, जो मांगे हमने इस समय अपने मेमोरेंडम में लिखी हैं, हमारी जायज मांगे हैं, इसको सरकार लागू करे। आपके हाथ में सत्ता है, आप कर सकते हैं। आपने अगड़ों को आरक्षण दिया, वो पचास परसेंट की सीमा टूट गई, तो अब क्या है, आप कर सकते हैं। पिछड़ों का जो उनको हक दीजिएगा, उनकी आबादी के आधार पर आरक्षण की हम मांग करते हैं और हर जगह उनको आरक्षण मिले। नौकरियों में प्राइवेटाइजेशन हो रहा है तो प्राइवेट में भी नौकरियां दीजिए। धन्यवाद। मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद।